दोस्तो आज के इस countdown में हम बात करने जा रहे हैं फिर से एक नए update और कुछ नए movies के बारे में जो की available है Netflix पर दोस्तो आज के इस countdown में हम जानने वाले हैं कुछ ऐसे Netflix movies के बारे में जो की actual में hidden movies है और इन movies को हो सकता है कि Netflix पर आपने अभी तक नहीं देखा है तो दोस्तो समय की बरवादी ना करते हुए चलिए जानते हैं कि कौनकों से ऐसे interesting hidden movies है आज के हमारी countdown में जो की available है Netflix पर दोस्तो ये पूरी की पूरी movie based है romance and drama activity के ओपर दोस्तो इस movie की story के अगर हम बात करें तो इस movie की story की शुरुआत होती है एक ऐसे male prostitute से जो की अपने clients से ही प्यार करना शुरू कर देता है और इनकी love story कहां पर जाकर खतम होती है ये तो आपको इस movie को देखने के बाद ही पता चलने वाली है movie में दोस्तो बहुत सारे essay द्रिश्य हैं जो की हो सकता है कि आप हमने family के साथ तो देखना बिलकुल भी पसंद ना करें movie फिलाल दोस्तो शिर्फ English में ही available है इसकी फिलाल अभी तक Hindi dubbing नहीं की गई है इसकी A&V rating है 10 में 4.5 इसे Netflix पर रिलीस की गई है दोस्तो इस movie की story भी बहुत ही ज़्यादा unique है कहाने की शुरूआत होती है हमारे hero से जिसे सिर्फ सनिवार को ही घुसता आता है और वो सनिवार को ही सब लोगों को मारता है लेकिन असल में इस सनिवार के पीछे के रह से चिपा हुआ है ये जानने के लिए आपको इस movie को एक बच जरूर देखना चाहिए ये movie especially उन्हें बहुती ज़्यादा पसंद आने वाली होगी जो कि action thriller movie देखना बहुती ज़्यादा पसंद करते हैं movie बहुती ज़्यादा fresh बनाए गई है इसी दिए इसे चाहे तो आप अपने वोरे family के साथ भी बैट कर देख सकते हैं इसकी IMDb rating है 10 में 7.3 इसे चाहे तो आप देख सकते हैं Netflix पर दोस्तो ये पूरी की पूरी movie especially उन्हें बहुती ज़्यादा पसंद आने वाली होगी जो कि horror और action movie देखना बहुती ज़्यादा पसंद करते हैं कहाने की शुरात होती है एक ऐसे family से जिसके उपर अचानक से ही भूत हावी हो जाता है लेकिन इन में से कुछ ऐसी भी members होते हैं जिनके उपर भूत हावी नहीं होते हैं और जो भी normal members रहते हैं वो अपनी जान इन भूतों के हाथ से किस तरह बचाते हैं ये जानने के लिए आपको इस movie को एक बच जरूर देखना चाहिए movie की presentation amazing है इसे हिंदी और इंग्लिस दोनों language में ही release की गई है movie में बहुत सारे slasher activity आप देखने वाले होते हैं और इस movie को किसके साथ देखना है और नहीं देखना है ये मैं पूरीतर से आपके उपर ही छोड़ता हूँ इसकी IMDV rating है 10 में 6 इसे Netflix पर release की गई है number 4 पर है do you see what I see दोस्तो ये पूरी की पूरी movie based है horror and thriller activity के ओपर दोस्तो इस movie की concept भी आपको बहुती ज़्यादा पसंदाने वाली होगी कहानी की शुरात होती है अमारा नाम के एक छोटी सी बच्ची से जो की अपने जनम दिन के ही दिन वो एक ऐसे घर में पहुँचाती है जहां पर जादू तो ना चल रहा होता है और उसी दिन से उसके पीछे एक भूत पढ़ जाता है और लाश्ट तक अमारा इस भूत से किस तरह छुटकारा पाती है ये तो आपको इस मूवी को देखने के बाद ही बता चलने वाली है मूवी में आप अच्छी खासी होरर अक्टिविटी इंजॉय करने वाले होते हैं इसे दोस्तो फिलाल अभी तक हिंदी में रिलीस नहीं की गई है इसकी IMDV रेटिंग है 10 में 6.8 इसे चाहे तो आप देख सकते हैं नेट्फिक्स पर नमबर थ्री पर है Haven and Hill दोस्तों ये पूरी की पूरी मूवी इस्पेशली उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली होगी जो कि Action Thriller मूवी देखना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं मूवी की Presentation यू तो बहुत ही ज़्यादा क्रीन है लेकिन इस मूवी में आपको हलके फुल के सेक्श्वल दिश्य नजर आने वाले होंगे इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्ज में रिलीस की गई है कहाने की शुरुआत होती है एक ऐसी बच्ची से जिसे कुछ गैंग्स्टर किर्नाप कर लेते हैं लेकिन दूसरे ही तरफ एक नर्स और एक एमबुलेस ड्राइवर जो की किसी भी तरह से इस बच्ची को बचाना चाता है और लाश्ट तक वो अपने इस काम को किस तरफ पुरा करते हैं ये तो आपको इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलने वाली है मूवी की प्रेजंटेशन अमेजिंग है और ये मूवी उन्हें मास्टर पिस लगने वाली होगी जो की एक्शन थ्रिलर मूवी देखना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं इसकी IMDV रेटिंग है 10 में 6.8 इसे चाहे तो आप देख सकते हैं नेट्ट्लिक्स पर दोस्तों ये पूरी की पूरी मूवी इस्पेशली उन्हें बहुत ही ज़्यादा इंट्रस्टिंग लगने वाली होगी जो की एक्शन और त्रिलर मूवी देखना बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं कहाने की शुरुवात होती है एक ऐसे लड़के से जो की अमीर बनने के लिए कुछ इलिगल काम करने जा रहा होता है लेकिन यही इलिगल काम उसके जान की दुश्मन बन जाती है और लाश्ट के लड़का इन सभी चीजों से किस तरह बाहर निकलता है यह तो आपको इस मूवी को देखने के बाद ही पता चलने वाली है मूवी दोस्तों फिलाल अभी तक हिंदी में एफिलिबल नहीं है इसकी IMDb रेटिंग है 10 में 5.7 इसे चाहे तो आप देख सकते हैं नेट्फिक्स पर और नमबर वन पर है दोस्तो दो फाइनल देस्टिनेशन दोस्तों अगर आपने अभी तक इस मूवी को नहीं देखा है तो आज ही देखिए ये मूवी पूरीता से आपके फाड़ कर रख देने वाली होगी अच्छे से अच्छे हॉरर मूवी भी दा फाइनल देस्टिनेशन मूवी के सामने पूरीता से फीके हैं क्योंकि दोस्तों फाइनल देस्टिनेशन की स्टोरी इतनी ज़्यादा धासू है और इसकी प्रेसेंटेशन इतनी ज़्यादा खतरनाक है कि आपका दिल भी दहल उटेगा इसकी IMDV रेटिंग है 10 में 5.9 इस चाहे तो आप देख सकते हैं नेट्फिक्स पर इसे हिंदी और इंगलिस तोनों लैंग्ज में है रिलिस की गई है